Hello students, my name is Aamir and I am your English trainer. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा English में अगर हमें कभी भी किसी से कोई रिक्वेस्ट करनी होती है कुछ करने के लिए तो उसे हम English में कैसे करते हैं। आज की इस क्लास में, आज के इस वीडियो लेसन में मैं आपको बताने वाला हूँ वुड यू प्लीज़ का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं English बोलते समय। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए करते हैं अपनी आज की क्लास स्टार्ट। क्लास स्टार्ट करने से पहले हम कुछ नए वर्ड्स सीख लेते हैं जिनका हमें डेली बेसिस पे इस्तेमाल करना होता है। पहला वर्ड आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है, लिखा हुआ है सी यू। जब भी हम किसी से बिछड़ते हैं तो हम इस वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, हम बोल देते हैं फिर मिलेंगे। तो अगर हमें इसे English में बोलना होता है तो हम लोग बोल देते हैं सी यू। इसी की जगह पे अगर हमें किसी से बोलना है कि कल मिलेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, हम उसमें सी यू के बाद में टुमारो ऐड कर देंगे तो पूरा का पूरा सेंटेंस बन जाएगा सी यू टुमारो। ऐसे ही अगर हमें किसी से बोलना है आशा करता हूँ आपसे फिर जल्दी ही मुलाकात होगी, आशा करता हूँ आपसे जल्द मुलाकात होगी, फिर मुलाकात होगी, तो हम बोलते हैं इस English में hope to see you again, hope to see you again. अगर आपसे बोलना है किसी से आपको कि आपसे मिलकर अच्छा लगा तो आप बोलेंगे नाइस टू सी यू या नाइस टू मीट यू। ऐसे अगर आपको बोलना है कि आपसे मिलकर खुशी हुई, जब बिछड़ते हुए ही ये सारे के सारे वर्ड्स बोले जाते हैं तो वहाँ पर हम बोलते हैं nice meeting you, nice meeting you. अब चलिए करते हैं अपनी आज की क्लास स्टार्ट। स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा टॉप पे लिखा हुआ है वुड यू प्लीज, इसकी हिंदी है मेहरबानी करके क्या आप। अब यहाँ पर आईडी क्या दी हुई है, आईडी लिखी हुई है जब भी हम किसी से भी कुछ करने की रिक्वेस्ट करते हैं, हम किसी से भी कुछ करने की रिक्वेस्ट करते हैं तो वो रिक्वेस्ट हम वुड यू प्लीज का इस्तेमाल करते हुए करते हैं। एग्जाम्पल लिखा हुआ है यहाँ पे, सेंटेंस आपके सामने दिख रहा है, लिखा हुआ है मेहरबानी करके क्या आप मुझे वो किताब उठा देंगे, मेहरबानी करके क्या आप मुझे वो किताब उठा देंगे। इसे हम English में बोलना है तो हम कैसे बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं would you please pass me that book, would you please pass me that book. यानी कि अगर हमें किसी से रिक्वेस्ट करनी है तो हम वुड यू प्लीज से स्टार्ट करेंगे। इसको हिंदी में बोलते हैं, कहते हैं मेहरबानी करके क्या आप थोड़ा खिसक जाएंगे, मेहरबानी करके क्या आप मुझे निकलने देंगे, मेहरबानी करके क्या आप मेरे एक सवाल का जवाब दे देंगे। इन सारे सेंटेंसेस को अगर हमें English में बोलना होगा तो हम वुड यू प्लीज़ का इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं वुड यू प्लीज़ का रूल क्या है। तो बहुत ही सिंपल सा रूल है। सबसे पहले आपको वुड यू प्लीज़ ऐड कर देना है। ध्यान रखिए सारे के सारे इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस हैं, तो यहाँ पर जो वुड लग रहा है आपको वो हेल्पिंग वर्ब है, स्टार्टिंग में लग रही है। तो जैसे यहाँ पे रूल क्या है, सबसे पहले वुड यू प्लीज आएगा, फिर वर्ब आएगी, फिर ऑब्जेक्ट और बचा हुआ पोर्शन आ जाएगा। वर्ब आपकी फर्स्ट फॉर्म में ही रहेगी। सेंटेंस है मेहरबानी करके क्या आप मेरे लिए एक गाना गाएंगे। आपको किसी से रिक्वेस्ट करनी है कि मेरे लिए क्या आप गाना गा देंगे एक मेहरबानी करके, तो वहां पर हम English में क्या बोलेंगे, तो वही है, सबसे पहले मेहरबानी करके लिए, मेहरबानी करके क्या आपकी अंग्रेजी आपके सामने होगी, वुड यू प्लीज। अब बचा क्या है, मेरे लिए गाना गाएंगे तो बन जाएगा sing a song for me या सिंग मी अ सॉन्ग।
Would you please sing a song for me, मेहरबानी करके क्या आप मेरे लिए गाना गाएंगे। Would you please sing a song for me. और कुछ सेंटेंसेस अगर हम देखते हैं प्रैक्टिस पर्पस पे, तो कुछ और सेंटेंसेस आपके सामने लिखे हुए हैं। लिखा हुआ है मेहरबानी करके क्या आप थोड़ा खिसकेंगे। जनरली होता क्या है, जब हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हैं जहाँ पर एक साथ कई सारे पैसेंजर्स ट्रेवल करती हैं, तो हमें जगह बनानी होती है बैठने के लिए, तो हम लोग बोल देते हैं। तो वहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर सेंटेंस बन जाएगा मेहरबानी करके क्या आप थोड़ा खिसकेंगे, तो वुड you please, ये हो गया आपका मेहरबानी करके क्या आप। अब फिर थोड़ा खिसकेंगे तो move a little, would you please move a little. अगला सेंटेंस लिखा हुआ है मेहरबानी करके क्या आप मुझे एक गिलास पानी दे देंगे, तो फिर वही मेहरबानी करके क्या आप, तो वुड you please, और मुझे एक गिलास पानी दे देंगे, give me a glass of water, would you please give me a glass of water. I am sure आपको समझ आ रहा होगा। आगे चलते हैं और देखते हैं वुड you like का इस्तेमाल हम कहाँ पे करते हैं। तो वुड you like का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम किसी से कोई, आ, इच्छा पूछते हैं कि क्या आप ये करना चाहेंगे। जैसे यहाँ पर आईडी लिखी हुई है, जब भी हम अप किसी की भी इच्छाएं पूछते हैं कि सामने वाला क्या करना चाहेगा, तो हम वहाँ पर वुड you like का इस्तेमाल करते हैं। एग्जाम्पल है, क्या आप मेरे साथ डांस करना चाहेंगे, क्या आप मेरे साथ डांस करना चाहेंगे। अगर आपको ये पूछना है तो कैसे पूछेंगे, तो आप इसे पूछेंगे would you like to dance with me, would you like to dance with me. तो यहाँ पर हमने क्या यूज़ किया है, यहाँ पर हमने वुड you please की जगह पे वुड you like use किया है। सामने वाले की हम पसंद पूछ रहे हैं, इच्छा पूछ रहे हैं। इसका रूल क्या हो जाएगा, इसका रूल होगा, इसका रूल हो जाएगा आपका, सबसे पहले वुड you like लगाएंगे, इसके बाद टू आएगा, फिर वर्ब आएगी फर्स्ट फॉर्म में, ऑब्जेक्ट और बचा हुआ पोर्शन आपका आ जाएगा। सेंटेंस है क्या आप, क्या आप चाय पीना चाहेंगे, तो इसे कैसे बनाएंगे, तो क्या आप चाहेंगे, वुड you like क्या to have a cup of tea, would you like to have a cup of tea. ऐसे ही अगला सेंटेंस हम देख लेते हैं। तो अगला सेंटेंस आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है, क्या आप मूवी देखने चलना चाहेंगे, क्या आप मूवी देखने चलना चाहेंगे। तो क्या आप चाहेंगे, वुड you like कहाँ, to come to watch a movie, would you like to come to watch a movie. क्या आप कुछ मसालेदार खाना चाहेंगे, क्या आप कुछ मसालेदार खाना चाहेंगे, तो would you like to have, have means खाना यहाँ पे आ जाएगा, something spicy, would you like to have something spicy. तो I am sure चीज़ें आपको समझ आ रही होंगी यहाँ पर हम यूज़ कैसे करते हैं। अब आपको प्रैक्टिस खुद से करनी है, तो मैं कुछ मर्ज करके आपको दो चार पांच सेंटेंसेस बता देता हूँ। जैसे सपोज मुझे किसी से बोलना है कि मेहरबानी करके क्या आप मुझे वो अचार उठा देंगे, तो आप उसे बोलेंगे English में would you please pass me that pickle, would you please pass me that pickle. जैसे मुझे बोलना है मेहरबानी करके क्या आप मुझे वो कुर्सी उठा देंगे, तो आप बोलेंगे would you please pass me that chair, would you please pass me that chair. या फिर आपको किसी से बोलना है कि मेहरबानी करके क्या आप मुझे वो किताब दे देंगे, तो आप बोलेंगे would you please give me या पास मी। ध्यान रखिए पास का इस्तेमाल है कहीं पे रखा हुआ है और आपको दे दी जाए, और गिव का मतलब परमानेंटली देने के लिए हो जाएगा, तो यहाँ पर हम प्लीज़ का यूज़ कर देंगे। अब आपको किसी से पूछना है कि क्या आप एक कप चाय पीना चाहेंगे, would you like to have a cup of tea. क्या आप मेरे साथ डांस करना चाहेंगे, would you like to dance with me. क्या आप, आ, मूवी देखना चाहेंगे, would you like to watch a movie.
तो I am sure चीज़ें समझ आ गई होंगी, आपको समझ आ गया होगा वुड यू प्लीज़ और वुड यू लाइक का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं, कहाँ पे करते हैं। आज की क्लास में फ़िलहाल इतना ही। बहुत जल्द हम फिर से मिलेंगे एक नई क्लास में, तब तक English बोलने की प्रैक्टिस करते रहिए। Bye bye and take care.